दोस्तों बिग बॉस सीजन 17 में फुल ट्रामा अब शुरू हो चुका है घर के सदसों के बीच कीचातान शुरू हो गई है अंकुद्धा लोखंडे से लेकर मनारा चोपड़ा तक घर में सभी अपनी रननीती के तहट खेलते हुए दिख रहे हैं सितारों को शो में अपने असल रूप में अब देखा जा रहा है शो में इन सितारों को भारी फीस देकर लाया जाता है बिग बॉस के नए सीजन के प्रतिभागियों को भी शो में बने रहने के लिए अच्छी खासी फीस मिल रही है वहीं शो के होस सलमान खान तो करोडों में कमाई कर रहा है आएए इस इपिसोड बे हम आपको बताते हैं कि इस बिग बॉस सीजन 17 में आखिरकारबों को किस तरह के पैसे दिये जारा है बिग बॉस की जान यानि कि सल्मान खान भी इस शो के लिए तकड़ी फीस लेते रहे हैं होस के तोर पे वे हर वी 12 करोड रुपए जिहां 12 करोड रुपए चार्ज कर रहे हैं गौर तलब है कि सल्मान खान शनिवार और रविवार को दो दिन शो होस करते हैं यानि कि वो प्रती एपिसोट 6 करोड रुपए बिग बॉस से कमा रहे हैं पवित्र रिष्टा फेम अंकिता लोखंडे को सभी प्रती भागियों में सबसे जादा फीस मिल रही है अंकिता को हर वीक शो में बने रहने के लिए 12 लाख रुपए मिल रहे हैं वहीं कंगना रनोत के शो लोक अप के विनर रह चुके मनवर फॉरिक को हर वीक के लिए 7 से 8 लाख रुपए मिल रहे हैं शो में प्रियंका चोपडा की बहन मनारा को घर में रहने के लिए लाख रुपए मिल रहे हैं वहीं अभीशेक कुमार को घर में रहने के लिए हर सब्ता पांच लाख रुपए की फीस के तौर पर दिये जा रहा है अभीशेक कुमार की एक्स गर्फ्रेंड इशा मालविया को शो उड़ा रहे के जरीए जो की फेमस हुई थी उन्हें शो के लिए 7.5 लाख रुपए फीस के तौर पर दिये जा रहे है गुम है किसी के प्यार में के जरीए हिट हुई चोड़ी नील भट और एश्वरिया शर्मा गोवी सीजन 17 के लिए अच्छिकासी फीस मिल रही है नील को जहाँ 7 लाख रुपए मिल रहे है वही एश्वरिया को 11 से 12 लाख रुपए इश्व के जरीए मिल रहे है क्राइम रिपोर्टर जिगना वुरा को शो में हर वीक बतौर फीस 7.5 लाख रुपए मिल रहे है शो में एक्टरस रिंग उधवर ने बिग बॉस सत्रा के एक हफ़ते के लिए 4 लाख रुपए चार्ज गे हैं वहीं सना रईस खान जो कि विशिसिक वकील है तो सना ने बिग बॉस सत्रा के लिए 6 लाख रुपए चार्ज गे हैं तो ये थी Big Boss Special की एक छोटी सी coverage और जानने के लिए जुड़े रहें खबरी के साथ क्योंकि खबरी की है हर खबर पर नज़र तो ये खिए जयए खबरी की है खबरी की है हर खबरी के बड़र झाल